मुझे तो इतना शर्म आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे हमारे हम सबको वहाँ पे निर्वस्त्र किया गया, सिर्फ उस औरत को नहीं, हर भारत की महिलाएं आज निर्वस्त्र हुई है इस इंसिडेंट के द्वारा कि जब तक मार खा खा के मार खा के खा खा के एक औरत को नंगा नहीं कर, कर दिया जाता है, जब तक उनको उस शर्म माने उस क्या कहते हैं शर्म से पूरा उतार नहीं दिया जाता, एक औरत भी सब पे भारी पड़ सकती है अगर आप उतना ज़्यादा सशक्त हमें फिजिकली, मेंटली, इमोशनली कर देंगे। औरतों का जन्म के ऊपर हम लोग खुशियां मना रहे हैं और एक तरफ जन्म के बाद अगर आप औरतों को ऐसे निवस्त्र करके लोगों के सामने ले जाने का काम करेंगे तो ये घोर निंदनीय है और ये घोर अपमानजनक है। 21वीं सदी के महिलाएं घर भी चलाती हैं, फ्लाइट भी चलाती है, ट्रेन भी चलाती हैं, ऑटो भी चलाती है, रिक्शा भी चलाती हैं, बच्चे भी पैदा करती है और घर में मार भी खाती हैं और लोगों के सामने नंगे भी हो जाती है। चाहे एक बच्चे का जन्म ही क्यों ना हो, एक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी चीज़ आप लेके आए तो बेटियों की सुरक्षा, माओ की सुरक्षा की भी जिम्मेदारी आपके हाथ में। 70 टू 80% महिलाएं आज भी डोमेस्टिक वायलेंस या किसी ना किसी वायलेंस का शिकार होती है, चाहे वो पति के द्वारा, चाहे भाई के द्वारा, चाहे पिता के द्वारा, चाहे चाचा के द्वारा, चाहे किसी के भी द्वारा कुछ ना कुछ कारणों की वजह से प्रताड़ित होते रहती है, चाहे चाहे वो चाइल्ड अब्यूज ही क्यों ना हो।
नमस्कार, मेरा नाम अंकित भारद्वाज और आप Public Prole Points देख रहे हैं। मणिपुर जल रहा है और लोग यहां पर लोकसभा चुनाव की तैयारियां में लगे हुए हैं। मणिपुर जल रहा है लोग, लेकिन सरकार यहां पर महिला सशक्तिकरण की बात करते रहती है। लेकिन शर्म की बात तब शुरू होती है जब महिला को मणिपुर में एक भीड़ के द्वारा निवस्त्र निर्वस्त्र करके उसको बीच सड़क पर घुमाया जाता है और उसके बाद महिला सशक्तिकरण की धज्जियां उड़ जाती है। उसके बाद हमारे साथ एक महिला है जो कि rljp की नेत्री भी हैं, इनसे हम लोग बातचीत करते हैं। सबसे पहले मैम स्वागत है आपका।
जी जी, thank you.
Ma'am, आप बतौर महिला जो मणिपुर में यह एक घटना सामने आई है जिसको सोशल मीडिया पर वीडियो भी वायरल हुई है, एक महिला के साथ जिस तरह का व्यवहार किया जाता है और भीड़ के द्वारा किया जाता है, तो इसको आप कैसे देखते
ये बहुत ही घोर अपमानजनक, बहुत ही शर्मनाकजनक ये घटना है। और आ, हम कोई भी पार्टी से हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बीइंग अ वुमन हमें इस टाइप के घटना का घोर निंदा करनी चाहिए। और आ, भाई मेरे लिए तो मेरा सम्मान से बढ़कर कुछ नहीं है। मैं तो उस महिला के बारे में सोच के मेरे रोंगटे खड़े हो जा रहे हैं और मेरे को रोने पे मैं मजबूर हो जा रही हूँ। उस वक्त उस महिला की तो 100 मौतें वो मर चुकी होंगी जब उसको इस हालत में रास्ते पे घुमाया गया और उसके साथ क्या कुछ नहीं हुआ वो हम सब जानते हैं। और ये तो एक घटना है जो सामने आई है, क्या पता ऐसे बहुत सी घटनाएं 20 दिन 25 दिनों से हो रही है। तो मुझे ऐसा लगता है इस पे सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और प्रशासन पे सवाल उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस ढंग की घटनाएं अगर एक आम होते जा रही है, कभी कोई सांप्रदायिक दंगे में हमेशा महिलाओं को टारगेट किया जाता है, हमेशा आ, क्या कहते हैं, because हम लोग सबसे सॉफ्ट टारगेट होता है, हमारे शरीर का गठन अलग होता है बोल के। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि इसमें कानून सख्त होनी चाहिए। और साथ साथ आज मैंने ऑनरेबल पीएम का भी आ, पूरा चीज़ देखा एंड उन्होंने सख्त से सख्त कार्रवाई करने बोल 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 दिया है। बट हाँ, ये अगर थोड़े पहले पहले होता तो मुझे लगता है कि बहुत सारे औरतों के सम्मान, बहुत सारे औरतों के औरतों के मान सम्मान बच सकता था।
तो इस चीज़ को मुझे नहीं समझ आता है कि हमारी आदत बन चुकी है कि जब तक मार खा खा के, मार खा के, खा खा के एक औरत को नंगा नहीं कर, कर दिया जाता है, जब तक उनको उस शर्म माने उस क्या कहते हैं शर्म से पूरा उतार नहीं दिया जाता है, या फिर एक कहते हैं ना कि यहाँ पे माँ दुर्गा की रूप का आपने हत्या कर दी है, इस चरम सीमा पर जब तक नहीं पहुँचती है तब तक किसी के कान पे जू तक नहीं रख, रख, जाता है। ये देख के बहुत दुखी हूँ और बहुत शर्म आ, आ रही है ये चीज़ सोचकर कि मणिपुर हमारे भारत का एक बहुत अभिन्न अंग है, बहुत खूबसूरत एक स्टेट है, बहुत प्यारा स्टेट है, एक बहुत अच्छा टूरिज्म स्पॉट है, लोग वहाँ पे बहुत कल्चर्ड है, बहुत आ, क्या कहते हैं आपके पढ़े लिखे लोग वहाँ पे रहते हैं, संगीत का भी एक बहुत अच्छा स्थान है। उस जगह में अगर इस टाइप की घटनाएं घट रही है तो सोचिए बाकी सारे जगह जो कम पढ़े लिखे जगह है वहाँ पे क्या होगी।
आ, मामला इसका सुनने में यह आ रहा है कि आ, मामला यहाँ से शुरू होती है कि दो गुटों में झगड़ा शुरू होती है, है ना, और उसके बाद इस मामले को यहाँ तक ले आया जाता है कि कभी एक वीडियो में हमने देखा था कि मीडिया के सामने बोलते हैं कि आज हमने इतने लोगों को मारा, अब हम इनको मारने जा रहे हैं। तो इस तरह का वीडियो सामने आता है, उसके बाद सरकार यानी केंद्र सरकार इस पर एक बार भी बयान नहीं देती है, ना एक बार कार्रवाई की मांग करती है। लेकिन जब महिला का एक वीडियो वायरल होता है और ऐसे ऐसे कितने महिला, आपने खुद बोला कि कितनी सारी महिलाओं के साथ ऐसा हुआ होगा, लेकिन जब सरकार के पास यह वीडियो जाता है, जब देखते हैं कि अब सत्ता की बात आती है, तब इस पर आवाज़ उठाना यह कितना सही है?
नहीं, ये बिल्कुल मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों को हर चीज़ को Politics के साथ जोड़ना नहीं चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि किसी की भी सरकार हो, उस सरकार की सबसे पहले ज़िम्मेदारी होती है औरतों की सुरक्षा, औरतों का मान सम्मान। और ऑनरेबल हमारे मोदी जी ने ही हमें सशक्त किया है, उन्होंने ही हमें ये शिक्षा दी कि हम लोग कंधे से कंधे मिलाकर काम करें। इक्कीसवीं सदी के महिलाएं घर भी चलाती हैं, फ्लाइट भी चलाती है, ट्रेन भी चलाती हैं, ऑटो भी चलाती है, रिक्शा भी चलाती हैं, बच्चे भी पैदा करती है और घर में मार भी खाती हैं और लोगों के सामने नंगे भी हो जाती है। तो हमें समझ नहीं आता है कि हमें करना क्या चाहिए। हम लोग उस वक्त ज़्यादा सिक्योर थे क्या अब? तो मुझे ऐसा लगता है कि औरतों के लिए कानून और सख्त होनी चाहिए और कोई भी इस टाइप के दंगे अगर कभी हो, इस गृह युद्ध को इतने बढ़ने ना दिया जाए जिसमें हमेशा औरतें को एक कमज़ोर कड़ी मानकर उनको टारगेट किया जाता है। हम तो यही उनसे हाथ जोड़ के विनम्र अनुरोध करेंगे कि औरतों की सुरक्षा की जिम्मेदारी आपकी है, ऑनरेबल पीएम सर, आपको इस पे ध्यान देना चाहिए। कोई भी राज्य के औरतों के साथ कुछ हो, चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस हो, चाहे वो मॉब वायलेंस हो, चाहे सांप्रदायिक दंगे हो, चाहे एक बच्चे का जन्म ही क्यों ना हो, एक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे चीज़ आप लेके आए हैं, तो बेटियों की सुरक्षा, माओ की सुरक्षा की भी जिम्मेदारी आपके हाथ में है। इस पे थोड़े और अच्छा से अगर आप चीज़ों को करेंगे, मुझे लगता है कि एक औरत भी सब पे भारी पड़ सकती है अगर आप उतना ज़्यादा सशक्त हमें फिजिकली, मेंटली, इमोशनली कर देंगे।
आप करते कहते हैं कि सरकार को थोड़ा और सख्त कानून लाना चाहिए, थोड़े क्या थोड़े और सख्त कानून से बात बन सकती है? चूँकि एक मणिपुर में ऐसा घटना सामने आ गया तो हम लोग उस पर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन ऐसा मामला बहुत जगहों पे अभी ऐसा नहीं है कि ख-, ख़त्म हो गया है। महिला सशक्तिकरण की बात करती है सरकार, लेकिन क्या महिला उतनी सशक्त हुई है कि आज हमारे देश में कहीं पे भी आ जा सकती है? लेकिन हमेशा ऐसा मामला सामने आ ही जाता है, चाहे बलात्कार का नाम दिया जाए, चाहे किसी भी महिला के साथ दुर्व्यवहार का बात किया जाए, ऐसा ऐसा मामला सामने आता रहता है। तो क्या हमारे बिहार सरकार या भारत सरकार के द्वारा इतना सशक्तिकरण दिया गया है कि आज भी महिला सुरक्षित है?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि आज भी हमारे 80% महिलाएं जो है, जो आंकड़े मैं बता रही हूँ वो मैं देख के बता रही हूँ और मैं रिसर्च करके बता रही हूँ, 70 टू 80% महिलाएं आज भी डोमेस्टिक वायलेंस या किसी ना किसी वायलेंस का शिकार होती है, चाहे वो पति के द्वारा, चाहे भाई के द्वारा, चाहे पिता के द्वारा, चाहे चाचा के द्वारा, चाहे किसी के भी द्वारा कुछ ना कुछ कारणों की वजह से प्रताड़ित होते रहती है, चाहे, चाहे वो चाइल्ड अब्यूज़ ही क्यों ना हो। तो मुझे लगता है कि इस पर और ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो कि भाई एक तरफ हम लोग सेफ गर्ल चाइल्ड के नारे लगा रहे हैं, औरतों का जन्म के ऊपर हम लोग खुशियां मना रहे हैं, और एक तरफ जन्म के बाद अगर आप औरतों को ऐसे निवस्त करके लोगों के सामने ले जाने का काम करेंगे तो ये घोर निंदनीय है और ये घोर अपमानजनक है। मुझे तो इतना शर्म आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे हमारे हम सबको वहाँ पे निर्वस्त्र किया गया, सिर्फ उस औरत को नहीं, हर भारत की महिलाएं आज निर्वस्त्र हुई है इस इंसिडेंट के द्वारा। और मुझे लगता है इस पर सिर्फ भाषण देने से, बात करने से काम नहीं चलेगा। हमारे ऑनरेबल पीएम को बहुत कड़ी से कड़ी स्टेप लेना होगा, क्योंकि मुझे ऐसा, मेरा ऐसा मानना है कि मैं उन पर बहुत विश्वास, बहुत आस्था रखती हूँ और कहीं से भी किसी भी महिलाओं का चोट पहुंचाना उनका ऐसा स्वभाव नहीं। और जैसे कि मुझे पता है कि वो महिलाओं को लेके बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, क्योंकि जो अपनी माँ से इतना प्यार करती है, जो अपने माँ को इतना कदर करते हैं, जो अपने माँ से मिलने हमेशा जाते हैं हमारे ऑनरेबल पीएम जी, तो I am sure कि वो हमारे इस गुहार को भी सुनेंगे और मणिपुर के चीज़ों को बहुत ध्यान से देखकर इस पर तुरंत कार्रवाई करेंगे ताकि ये सारी चीज़ें तुरंत रुक जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम। चूँकि मणिपुर का मामला है और एक महिला का मामला था तो हमने सोचा इस पर क्यों ना आवाज़ उठाई जाए। चूँकि बहुत लोग और बहुत सोशल मीडिया के पत्रकार जो हैं इस पे आवाज़ उठाने से डरते हैं, पता नहीं किस बात का डर है। चूँकि जो हमारे देश का जो सिस्टम चल रहा है उसके खिलाफ या जो सिस्टम में गड़बड़ी चल रही है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना हमारा दायित्व बनता है, चूँकि हम भी इसी देश के नागरिक हैं। हालांकि बने रहेगा इस तरह की और भी नई अपडेट्स आएगी तो उसके साथ आपके पास फिर से आएंगे। अभी चाहूँगा इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।